हम नम्र अनुरोद करते हैं, सर नमस्कार, मुझे आज देश के अलगले कौने में कई लोगों से बात करने का मोका मिला, बहुत संतोष हुआ सरकार के प्रयासों का लाप लोगों तक पहुचाने के लिए जो लोग इस अभ्यान में जुटे हैं मैं उन सब का भार व्यक्त करता हूं, आप में से कुछ साथ्यों को अज सम्मानित करने का सवभागय सरकार को मिला है आप सभी को जन अवस्वदी दिवस की भी, मैं बहुत बहुत सुब कामलाई देता हूं जन अवस्वदी केंद्र, तन को अवस्वदी देते हैं, मन की चिंता को कम करने वाली अवस्वदी हैं तो धन को बचाकर जन जन को रहात देने वाला के भी काम इसमें हो रहा है दवा का परचा हाथ में आने के बाद, लोगों के मन में जो आशंका होती थी कि पता नहीं कितना पैसा दवा खरिंदे में खर्च होगा वो चिंता कम हुई है अगर हम इसी वित्तिय वर्स के आंकड़ों को देखें तो जन अवसदी कहंदरों के जरिये आठ सो करोड से जादा के दवाया भी की हैं इसका मतलब यह हुआ कि केवन इसी साल जन अवसदी कहं के जरिये करीब को मद्यंवर को करीब पांच हजार करोड रूप्या बचे हैं और जैसा भी अपने विडियो में देखा अब तक करीब 13,000 करोड रूपया बचा है सब मिला करके 13,000 करोड रूपया तो पिछली बचत से ज्यादा बचत हो रही है यानि कोरोना के इस काल में गरीबों और मद्यम्बर के करीब 13,000 करोड रुपे जनो सभी केंदरों से बचना ये अपने आप में बहुत बड़ी मतत है और संतोस की बात है कि ये लाब देश के ज़ादातर राज्यों में ज़ादातर लोगों तक पहुंच रहा है आध देश में साड़े आठ रजार से ज़ादा जनों सद्धी केंदर खुले है ये केंदर अब केवल सरकारी स्टोर नहीं बलकि सामान्य मानवी के लिए समाधान और सुविधा के केंदर बन रहे है महिलाओं के लिए एक उर्पे में सेनेटरी नेपकिन भी इन केंदरों पर मिल रहे है 21 करोड से ज़ादा सेनेटरी नेपकिन की विक्री ये दिखाती है कि जन आउसेदी केंद्रा कितनी बड़ी संख्या में महिलाओं का जीवन आसान कर रहे हैं। साथियों, अंग्रेजी में कहावत होती है, Money save, each money earn, यानि जो पैसा बचाया जाता है, वो एक तरह से आपकी आए में जूड़ता है। इलाज में होने वाला खर्च जब बचता है तो गरीब हो या मद्यमवर्ख वही पैसा दूसरे कामों में खर्च कर पाता है। आईश्मान भारत योजना के दाएरे में आज पचास करोड़ से जादा लोग हैं। जब ये योजना शुरू हुई तीन करोड़ से जादा लोग इसका लाब उठा चुके हैं। उन्हें अस्पतालों में मुफ्त इलाज मिला है। अगर ये योजना नहीं होती तो हमारे इन गरीब भायों बेनों को करीब करीब सत्तर हजार करोड रुपे का खर्च करना पड़ता। जब गरीबों की सरकार होती हैं। जब मद्यंबर के परिवारों के सरकार होती हैं। जब निम्नव दिम्बर के परिवारों के सरकार होती है तो समाच की भलाई के लिए इस प्रकार के काम होते हैं। हमारी सरकार ने जो पी-एम नेशनल डायलिसिस प्रोग्रेम सुलू किया है। उसके तहट क्योंकि आजकल किड्नी को लेकर के कई समस्याज जान में आ रही हैं। डायलिसिस की सुविदा को लेकर के जान में आती हैं। जो हमने अभियान चला है। आज गरीबों ने डायलिसिस के सेवा के करोड़ों से जावदा सेशन मुपत कराए हैं। इस वज़े से गरीबों के सिरफ डायलिसिस का साड़े 500 करोड रुपया हमारे इन परिवारों के बचे हैं। जब गरीबों की चिंता करने वाली सरकार होती हैं तो ऐसे ही उनके खर्च को बचाती हैं। हमारी सरकार ने टैंसर, टीवी, डायबिटीज, टीवी हो या डायबिटीज हो, रदैरों को ऐसी बिमारियों की इलाज के लिए जरूरी 800 से ज़्यादा दवाईयों की किमत को भी नियंतरित किया है। सरकार ने ये भी सुनिशित किया है कि स्टैंट लगाने और नील इंप्लांट की किमत भी नियंतरित रहे। इन फैसलों से गरीबों के करीब करीब 13,000 करोड रुपे बच पाए हैं। जब गरीबों और मद्यंबर के हीतों के बारे में सोचने वाली सरकार होती हैं तो सरकार के ये फैसले जन सामान्य को लाप करते हैं और जन सामान्य भी एक प्रकार से योजनाव का एमबेसर्डर बन जाता है। साथियों कोरोना के समय में दुनिया के बड़े-बड़े देशों में वहां के नागरिकों को एक-एक वैक्षिन के हजार रुपे देने पड़े हैं। लेकिन भारत में हमने पहले दिन से कोशिश की कि गरीबों को वैक्षिन के लिए हिंदुस्तान के एक भी नागरिक को वैक्षिन के लिए कोई खर्चा नहीं करना पड़े और आज देश ने मुप्त वैक्षिन का ये भियान सफलता पूर्वक चलाया है और हमारी सरकार 30,000 करो और बड़ा फैसला दिया है जिसका बड़ा लाप गरीब और मद्यमबर के बच्चों को मिलेगा हमने तय किया है कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में आधी सिटों पर सरकारी मेडिकल कॉलेज के बरावर ही फिच लगेगी उससे ज्यादा पैसे फिच के नहीं ले सकते हैं इससे गरीब और मद्यमबर के बच्चों के करीब करीब ढाई जार करोटी पे बचेंगे इतना ही नहीं वो अपनी मात्रू भाषा में मेडिकल एजुकेशन कर सके टेकनिकल एजुकेशन ले सके ये इसके कान गरीब का बच्चा भी मद्यमबर का बच्चा भी निम्न बद् करकार Health Infrastructure को निरंतर मजबूत कर रही है आज आजी के बाद इतने दिस्वकों तक देश में केवल एक ही एमस था लेकिन आज देश में 22 एमस है हमारा लक्ष देश के हर जीले में कम से कम एक Medical College का है देश के Medical समस्थानों से अब हर साल डेड लाख नए डॉक्टर्स निकल निकल आ रहे हैं, जो स्वास्त से हुआ कि गुणबत्ता और सुलबता के बहुत बढ़ी ताकत मनने वाले हैं, देशभर के ग्रामी नियराकों में हजारों वाइलनस सेंटर्स भी खोले जा रहे हैं, इन प्रहासों के साथ ही कोशिश ये भी है कि हमारे ना अब्यान के प्रमुख हिस्सा हैं, भाई और वहनों, सबका साथ, सबका अभी काँस, सबका विश्भास और सबका प्रयास के मंत्र पर आगे बढ़रे हैं, भारत में सबके जीवन का समान, सम्मान मिले, मुझे विश्भास हैं, हमारे जण अउस्षय ऐकेंद्र भी, इसी सं झाल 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 झाल